तो दोस्तों अब चलते हैं, अब नेक्स्ट हमारा जो मेथड है जिसका नाम है gauss seidel method, आज वो स्टार्ट करते हैं और बहुत ही अच्छे से पूरा का पूरा पार्ट हम कंप्लीट करेंगे। बस आपको यहाँ पे बहुत ही अच्छे से ध्यान देना है स्टार्टिंग से लेके एंडिंग तक। अब यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे तो दोस्तों जैसे हमने इसके पहले वाला मेथड देखा था पूरा का पूरा यही मेथड है, इसमें कुछ अलग नहीं है। बस दो तीन चीजों पे आपको बहुत ध्यान से देखना है। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो x का अगर आप मैक्सिमम वैल्यूज देखोगे, यहाँ पे 8 है, यहाँ पे 1 है, 2 है, मतलब इससे हम इक्वेशन x का बनाएंगे। तो जैसे हमने पीछे बनाया तो वैसे ही ये सेम 8 यहाँ पे दिखाई दे रहा है, तो यहाँ पे आप वन बाय एट लिखोगे। यहाँ पे दोस्तों क्या है, 30 है, यहाँ पे माइनस में हम क्या लेंगे दोस्तों टू वाई, और माइनस में हम क्या लेंगे दोस्तों थ्री जेड। तो आपने यहाँ पे बना दिया। अब दोस्तों यहाँ पे अगर जब आप y से रिलेटेड अगर इक्वेशन फ्रेम करने जाते हो तो एक प्रॉब्लम आपको आता है कि यहाँ पे अगर आप y का मैक्सिमम वैल्यू देखोगे तो 9 यहाँ पे दिख रहा है, बट प्रॉब्लम ये है कि ये माइनस फॉर्म है तो आप उसको प्लस बना दो। तो कभी भी अगर माइनस फॉर्म है तो पूरे इक्वेशन को आप माइनस से मल्टीप्लाई करोगे तो ये क्या होगा माइनस एक्स, यहाँ पे माइनस से मल्टीप्लाई होकर क्या हो जाएगा प्लस नाइन वाई, ये क्या हो जाएगा माइनस टू जेड, और ये क्या हो जाएगा माइनस वन। तो फाइनली अगर मैं y से बनाऊँ तो यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों वन बाय नाइन, यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों माइनस वन, ये माइनस एक्स वहाँ पे जाएगा तो प्लस हो जाएगा, और दोस्तों ये माइनस टू जेड वहाँ पे जाएगा तो प्लस टू जेड हो जाएगा। तो ये भी हमने फ्रेम कर लिया। अब नेक्स्ट है दोस्तों z, अगर z में मैक्सिमम वैल्यू देखूँ तो यहाँ पे है तो z which is equal to यहाँ पे क्या आएगा वन बाय सिक्स, यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों थर्टी वन माइनस यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों टू एक्स, और यहाँ पे क्या आएगा माइनस थ्री वाई। तो यहाँ पे ये पूरा का पूरा पार्ट हमने लिख दिया। अब ये पूरा का पूरा पार्ट हमने लिखने के बाद अब हमें क्या करना है, फर्स्ट इटरेशन और सेकंड इटरेशन पे सम सॉल्व करना है। एक और चीज यहाँ पे जो मैं क्वेश्चन लिया हूँ ये बोला है कि दो ही इटरेशन तक सॉल्व करने के लिए, पर आपके एग्जाम में थ्री इटरेशन आया तो भाई थ्री इटरेशन तक भी सॉल्व करना, वो चीज तो आपको जहां तक सम पूछा होगा वहां तक आपको सॉल्व करना है। अब देखो मैं यहाँ पे सॉल्व करने जा रहा हूँ, यहाँ पे देखो मैं लिख रहा हूँ फर्स्ट इटरेशन। अब अगर मैं फर्स्ट इटरेशन तक अगर मेरे को सम सॉल्व करना है, हाँ याद रखना gauss seidel method में why not और जेड not को हम जीरो कंसिडर करते हैं, ये चीज ध्यान रखना। यहाँ इसके पहले वाला जो मैंने मेथड बताया था उसमें हम x naught, y naught, z naught सबको जीरो लेते थे, पर यहाँ पे ऐसा नहीं है। अब देखो फर्स्ट इटरेशन है तो एक्स को वन ले रहा हूँ, यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों वन बाय एट, यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों थर्टी माइनस यहाँ पे क्या आएगा टू, why not आएगा, और यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों थ्री, यहाँ पे क्या आएगा जेड not. अब यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों x one which is equal to one by eight, यहाँ पे थर्टी माइनस आपको पता है यहाँ पे जीरो हो जाएगा, यहाँ पे भी जीरो हो जाएगा। तो फाइनली यहाँ पे क्या आंसर आएगा दोस्तों, देखो यहाँ पे x one which is equal to, अब देखो भाई आपके पास प्यारा कैल्सी है, कैल्सी का पूरा का पूरा फायदा उठा सकते हो। अब यहाँ पे देखो यहाँ पे थर्टी है, थर्टी को अगर आप एट से डिवाइड करते हो तो यहाँ पे आंसर कितना आएगा दोस्तों थ्री पॉइंट सेवन फाइव। अब ये पूरा का पूरा पार्ट आपका सॉल्व हो गया।
अब ये पार्ट सॉल्व होने के बाद दोस्तों अब मैं क्या निकाल रहा हूँ, वाई वन। वाई वन निकालते टाइम वाई से रिलेटेड क्या है दोस्तों, वन बाय नाइन, यहाँ पे क्या है दोस्तों माइनस वन प्लस यहाँ पे क्या है एक्स है और प्लस टू जेड। अब बहुत सारे लोग गड़बड़ ये करते हैं कि यहाँ पे भी एक्स जीरो और वाई जेड जीरो ले लेते हैं, पर आप सभी से मेरा रिक्वेस्ट है कि gauss seidel method मतलब लेटेस्ट वैल्यू। अभी तक हमें एक्स का लेटेस्ट वैल्यू कौन सा पता है दोस्तों, ये देखो एक्स वन, तो आप एक्स वन लोगे। लेटेस्ट में आपको जो वैल्यूज पता है वो, हाँ इसके पहले जो मैंने मेथड बताया था वहां पे आप जीरो जीरो लेके ही सॉल्व करते हैं। जेड का अभी तक का लेटेस्ट वैल्यू दोस्तों आपका जेड जीरो है तो जेड जीरो लोगे, तो y one which is equal to one by nine, यहाँ पे क्या आएगा माइनस वन प्लस एक्स का वैल्यू कितना है थ्री पॉइंट सेवन फाइव और यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों जीरो, तो y one which is equal to one by nine. चलो इसको डायरेक्टली सॉल्व कर देता हूँ। हाँ, तो यहाँ पे अगर मैं इसे सॉल्व करने की कोशिश करूँ तो यहाँ पे वाई वन का आंसर क्या आएगा दोस्तों, देखो minus one plus three point seven five plus two into zero. तो अगर मैं इसको माइनस मतलब इसको नाइन से अगर मैं डिवाइड करूँ तो यहाँ पे y one which is equal to zero point three zero five five आ रहा है। बहुत सारे अगर आप बुक्स में चेक करोगे तो three zero point three one भी रहेगा, उसका मतलब भी सेम है। अब दोस्तों ये पूरा का पूरा पार्ट सॉल्व होने के बाद अब अपने को क्या निकालना है, जेड वन निकालना है। तो देखो अगर आप जेड वन निकाल रहे हो तो जेड वन निकालना भी बहुत सिंपल है। आप क्या लिखोगे दोस्तों वन बाय सिक्स, यहाँ पे क्या लिखोगे दोस्तों थर्टी वन, यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों टू, यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों एक्स वन अभी तक लेटेस्ट वैल्यू है माइनस थ्री, वाई वन आएगा क्योंकि वाई वन का हमने लेटेस्ट वैल्यू निकाल लिया है। अब दोस्तों यहाँ पे क्या आएगा z one which is equal to one by six thirty one minus two, x one कितना है दोस्तों थ्री पॉइंट सेवन फाइव और यहाँ पे वाई वन कितना है zero point three zero five five. तो दोस्तों ये पूरा का पूरा पार्ट हमने यहाँ पे सॉल्व कर दिया। अब देखते हैं इसका फाइनल आंसर क्या आता है दोस्तों, thirty one minus two two bracket में क्या है दोस्तों थ्री पॉइंट सेवन फाइव, यहाँ पे क्या है थ्री है zero point three zero five five और फाइनली अगर मैं इसको डिवाइड करूँ सिक्स से तो यहाँ पे जेड वन का सॉरी यहाँ पे जेड वन का जो फाइनल आंसर आ रहा है वो दोस्तों कितना आ रहा है three point seven five three sorry three point seven six three nine. तो ये हमारा जेड वन का परफेक्ट आंसर आ रहा है। अब दोस्तों जैसे ये फर्स्ट इटरेशन सॉल्व हो गया तो अब आपको सेकंड इटरेशन पे जाना है। तो देखो मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ सेकंड इटरेशन। अब देखो भाई सेकंड इटरेशन पे अगर आपको जाना है तो आप आराम से जा सकते हो, हाँ, बट सेकंड इटरेशन पे जाने के पहले आप सभी लोगों को मैं बता देना चाहता हूँ कि अगर आप एप्लीकेशन पे वन टू वन अगर मुझसे पढ़ना चाहते हो तो आप दोस्तों हमारा Pradeep Giri Academy का एप्लीकेशन है, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, एपीके फाइल है, उसे आप डाउनलोड करके आप आराम से जो भी कोर्सेस हैं आपके आप उसे परचेस करके बहुत ही अच्छे से वन टू वन मुझसे पढ़ सकते हो। वहाँ पे आपको हर टॉपिक के यहाँ यूट्यूब के कंपैरिजन में एक्स्ट्रा एग्जांपल्स दिखाई देंगे, तो जिससे आपके लिए बहुत अच्छा होगा। और वहाँ पे उतनी ही चीज़ें आपको पढ़नी है, कुछ एक्स्ट्रा पढ़ने की जरूरत नहीं। उतना अगर आप पढ़ के जाते हो तो एग्जाम में बल्ले बल्ले। तो दोस्तों देखो यहाँ पे सेकंड इटरेशन की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे सेम टू सेम फिर से मैं एक्स वाला इक्वेशन यूज करूंगा, पर ये सेकंड इटरेशन था एक्स टू, यहाँ पे क्या आएगा one by eight thirty minus two y one और माइनस थ्री जेड। अब यहाँ पे अभी तक का y का लेटेस्ट वैल्यू वाई वन है, z का लेटेस्ट वैल्यू जेड वन है, then x two which is equal to one by eight, यहाँ पे थर्टी है minus two, yes what is y one zero point three zero five five, Z one कितना है दोस्तों three point seven five, sorry Z one का वैल्यू अलग है, जेड वन का वैल्यू कितना है दोस्तों three point seven six three nine, तो ये हमारा जेड वन का वैल्यू है। तो देखो मैं यहाँ पे लिखूंगा तो thirty minus two zero point three zero five five, यहाँ पे three three point seven six three nine, तो ये हमने पूरा का पूरा पार्ट लिखा। इसको अगर मैं एट से डिवाइड करूँ तो फाइनली दोस्तों यहाँ पे एक्स टू का जो आंसर आ रहा है वो कितना आ रहा है two point two point two six two one, तो ये हमारा एक्स टू का आंसर आया। अब एक्स टू का आंसर आने के बाद दोस्तों अब हमें क्या करना है, वाई टू के लिए जाना है। तो देखो यहाँ पे y इक्वल टू हमारे पास इक्वेशन है दोस्तों, y का इक्वेशन क्या है दोस्तों वन बाय नाइन, क्या है दोस्तों one by nine minus one minus one plus x plus two z, minus one plus x plus two z. अब दोस्तों देखो y equal to one by nine minus one plus, यहाँ पे लेटेस्ट वैल्यू एक्स वन आएगा और लेटेस्ट वैल्यू जेड वन। हाँ यहाँ पे लेटेस्ट वैल्यू एक्स वन नहीं एक्स टू, क्योंकि अभी तक अभी जस्ट हमने एक्स टू भी फाइंड आउट कर लिया ना, तो लेटेस्ट वैल्यू एक्स टू हो गया। तो देखो यहाँ पे अगर आप लेटेस्ट वैल्यू देखोगे तो भाई एक्स टू तो फाइंड आउट कर लिया ना। तो देखो एक बार इक्वेशन मैं चेक कर ले रहा हूँ, टू वाई, वाई का इक्वेशन है ना, minus one plus x plus two z है, यस परफेक्ट है। अब अगर मैं एक्स टू का वैल्यू देखूँ तो two point two six two one है, तो देखो यहाँ पे y which is equal to one by nine minus one two point two six two one, देखो ये हमने एक्स टू का वैल्यू लिखा टू पॉइंट टू सिक्स वन और थ्री पॉइंट थ्री सिक्स। अब देखो यहाँ पे जेड वन का है थ्री पॉइंट थ्री सिक्स और आगे क्या है दोस्तों थ्री पॉइंट सेवन सिक्स है, सॉरी थ्री पॉइंट सेवन सिक्स है। आपके पास तो सामने बुक पे रहेगा, मुझे बार बार पीछे देखना पड़ रहा है। और थ्री नाइन, तो दोस्तों यहाँ पे अब आप इसको कैलकुलेट करोगे तो देखो मैं किस तरह से कर रहा हूँ, minus one plus two point two six two one plus two three point seven six three nine, और अगर मैं इसको डिवाइड करूँ दोस्तों नाइन से तो हमारा जो आंसर आ रहा है, जो हमारा आंसर आ रहा है दोस्तों वाई टू का zero point nine seven six six five five. तो ये परफेक्टली हमने ये पूरा का पूरा पार्ट क्या कर दिया, सॉल्व कर दिया। अब ये पूरा का पूरा पार्ट सॉल्व करने के बाद अब लास्ट पार्ट है अपना जेड टू। जेड टू अगर मैं सॉल्व कर रहा हूँ तो अपना इक्वेशन क्या है दोस्तों, वन बाय सिक्स। यस, आपने यहाँ पे वन बाय सिक्स लिखा, यहाँ पे क्या लिखा thirty one minus two x, तो यहाँ पे क्या आएगा माइनस टू एक्स माइनस, यहाँ पे क्या आएगा माइनस थ्री वाई, तो यहाँ पे क्या आएगा माइनस थ्री वाई। अब फाइनली अगर आप लिखोगे तो देखो किस तरह से, अब देखो लेटेस्ट वैल्यू अभी पास अपने पास x की कौन सी है दोस्तों, एक्स टू, वाई की क्या है वाई टू, तो यहाँ पे z two which is equal to one by six thirty one minus two. यहाँ पे अगर मैं एक्स टू के वैल्यू की बात करूँ तो एक्स टू का जो वैल्यू है दोस्तों वो कितना है two point two six two one, two point two six two one minus three, Y two कितना है दोस्तों, the value of Y two zero point nine seven six six. अब अगर मैं इसे सॉल्व करने की कोशिश करूँ तो thirty one minus two point two point two six two one minus three zero point nine seven six six. अब दोस्तों अगर मैं इसे सिक्स से डिवाइड करूँ तो यहाँ पे जो हमारा फाइनली आंसर आ रहा है दोस्तों three point nine two four three three. एक बार और हम कैलकुलेशन को चेक कर ले रहे हैं, जो हमारा यहाँ पे फाइनल आंसर आया है वो कितना आया दोस्तों three point nine two. Yes, perfect answer है, और इसके पहले वाला भी हमारा परफेक्ट आंसर है। अब देखो दोस्तों मैं आगे थर्ड इटरेशन की ओर इसलिए नहीं जा रहा हूँ, क्यों? क्योंकि मेरे क्वेश्चन में मुझे वहाँ पे बोला रहेगा। यहाँ पे देखो अगर आपको क्वेश्चन में यहाँ पे स्टार्टिंग में बोला नहीं है, पर यहाँ पे अगर बोला होगा, जो मैं क्वेश्चन सॉल्व करा रहा हूँ उसमें बोला है solve the following equation by Gauss Seidel method taking two iteration. दो इटरेशन तक हमें सॉल्व करना है, उससे आगे नहीं जाना। तो दो इटरेशन तक हमने चीज़ों को सॉल्व किया, लास्ट में मैं उसके अकॉर्डिंग फाइनल आंसर लिख दूंगा। बट इन केस अगर आपको तीन इटरेशन बोल रहे हैं तो वहां तक पहुंचना है। तो अब अगर मैंने आपको सेकेंड इटरेशन तक बता दिया तो तीसरा तो आप सॉल्व कर सकते हो। और मैं चाहता हूं कि अगर आप सच में अच्छा पढ़ना चाहते हो तो इसका थर्ड इटरेशन सॉल्व करो, भले यहाँ पे दो ही बोला है, तीसरा भी सॉल्व करो और फाइनल आंसर कमेंट सेक्शन में आप लिखो। तो वीडियो को देखने के लिए दिल से thanks, thank you so much दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। हाँ, और अगर किसी को अगर मेरे से वन टू वन पढ़ना होगा तो आप कोर्सेज परचेस कर सकते हो। और इतने एग्जाम्पल इनफ नहीं है, इसके बाद आपको और एक्स्ट्रा एग्जाम्पल पढ़ने की ज़रूरत है। याद से बहुत ही अच्छे से मेहनत करो और भी कम से कम दो तीन एग्जाम्पल इससे रिलेटेड प्रैक्टिस करो, जिससे आपका कॉन्फिडेंस लेवल और बढ़ेगा। वीडियो को देखने के लिए दिल से थैंक्स, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। जय हिंद दोस्तों।